जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। लीजिए लेकर आ पहुंचे हैं एक और सेशन Percentage का, जिसमें आयतन और क्षेत्रफल में होने वाली प्रतिशत वृद्धि के बारे में जानेंगे। क्वेश्चन देखने में तो बहुत बड़ा लगेगा, लेकिन सॉल्व करेंगे मात्र सेकेंडों में। कैसे सॉल्व करेंगे इसके लिए बने रहिए हमारे साथ। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा किसी घन की प्रत्येक भुजा को 10% बढ़ा दिया जाए, यानी जो घन है, घन के प्रत्येक भुजा 10-10 प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो घन के आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, यानी घन के आयतन में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। घन का आयतन हम लोग जानते हैं क्या होगा, V equal to होता है एल क्यूब, या जिसे हम कह सकते हैं L into L into L। ठीक, दिया क्या है, 10% की वृद्धि करना है, यानी 10% जो है वो इंक्रीजमेंट हो रहा है, 10% इंक्रीजमेंट हो रहा है, मतलब ये फ्रैक्शनल वैल्यू अगर इसकी हम निकालें तो हो जाएगा वन, ये टेन अपान हंड्रेड पूरा लिख दे रहे हैं, टेन अपान हंड्रेड यानी वन अपान टेन हो रहा है ये। तो हम अगर इनिशियल वैल्यू निकालें, प्रारंभिक क्षेत्र आयतन अगर निकालें तो क्या होना चाहिए, ये जो नीचे वाला वैल्यू होता है प्रारंभिक वैल्यू है, तो होगा क्या, ten into ten into ten, कितना आ गया ये, थाउजेंड हो जाएगा, यानी एक हजार इन तीनों का गुणा कराने पर एक हजार। फाइनल वैल्यूम जब निकालेंगे तब क्या होगा, अब देखिए अगर इंक्रीजमेंट हो रहा है तो इसको इसमें जोड़ेंगे, और अगर डिक्रीजमेंट हो रहा होता, ह्रास हो रहा होता, कमी हो रही होती तो इसको घटाते हम। तो दस और एक कितना हो गया, ग्यारह, तो ग्यारह गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह कितना हो गया ये, एक हजार तीन सौ इकतीस। यानी दोनों में वृद्धि क्या हुई, डेल्टा we अगर निकालने वृद्धि कितना हुई, तेरह सौ इकतीस में से एक हजार गए कितना आएगा, तीन सौ इकतीस। इसे हम अगर Percentage में निकालें, ठीक है, वृद्धि प्रतिशत अगर करें इसको, हम इसको वृद्धि प्रतिशत अगर बनाएंगे तो क्या आएगा? वृद्धि प्रतिशत अगर बना रहे हैं तो क्या आएगा बताइएगा। वृद्धि प्रतिशत यानी कितना वृद्धि हुआ है 331 का, कितने से? 1000 से। 1000 था प्रारंभ में, प्रतिशत निकालना है तो 100 से गुणा एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, दूसरे जीरो दूसरा जीरो कैंसिल। अगर ये कराएंगे तो आएगा कितना, 331 भागा 10 करेंगे तो 33.1 प्रतिशत। कितना आ गया? 33.1 प्रतिशत। यानी ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा? सी वाला। किए हैं कैसे देखिए, पहले हम क्वेश्चन पढ़े, 10% वृद्धि हो रही थी तो घन के आयतन का फार्मूला हम लिख लिए। घन का आयतन ये होता है 10-10% इंक्रीजमेंट हो रहा है, ये 10% इंक्रीजमेंट अगर हो रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा सही कर दे, नहीं दिक्कत होगी बाद में। 10% अगर यहाँ वृद्धि हो रही है, 10% इंक्रीजमेंट, तो 10% को हम फ्रैक्शन में बनाएंगे, भिन्न में बनाएंगे तो 10 बटा सौ लिखेंगे, ये काटेंगे तो एक बटा दस आ जाएगा। इनिशियल वॉल्यूम निकालने के लिए, प्रारंभिक आयतन निकालने के लिए क्या कहेंगे, नीचे वाला मान होगा वही लेके चलेंगे। तो 10 गुणे 10 गुणे 10, ये आ गए 1000। फाइनल वॉल्यूम के लिए अगर ये वृद्धि हो रही है तो नीचे वाला ऊपर वाला दोनों जोड़ लेंगे, अगर कमी हो रही होती तो घटा देते इसको हम। तो 10 और 1 कितना हो गया, 11 हो गया, तो 11 गुणे 11 गुणे 11 हो गया 1331। अब 1000 से 1331 हो गया, वृद्धि कितना हुई तो हो गया 331। वृद्धि प्रतिशत कैसे निकालेंगे, जो वृद्धि हो रही है वृद्धि बटा प्रारंभिक आयतन गुणे 100, तो आया कितना हमारा, आया 33.1 प्रतिशत। 33.1% की वृद्धि हो रही है। कंफर्म हुआ? अगर आपको ट्रिक अच्छा लग रहा हो तो चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन का वीडियो आपको लगातार मिलता रहे। कोई भी समस्या होगी कमेंट करके आप बता सकते हैं, लेकिन ये काम जरूर कीजिए, अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो चैनल को तुरंत लाइक कर दीजिए, कम से कम 2-3 लोगों के पास शेयर भी कीजिए और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा प्लीज। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन कह रहा है किसी वृत्त की त्रिज्या को 40% बढ़ा दिया जाए। यहाँ पे देखिए 40% बढ़ा दिया जा रहा है त्रिज्या, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? एरिया ऑफ सर्किल होता है पाई आर स्क्वायर. तो हम बताए हैं कि अगर हम वृद्धि और कमी निकाल रहे हैं तो कांस्टेंट वैल्यू से कोई मतलब नहीं, यानी पाई से कोई मतलब नहीं, पाई से कोई कम नहीं, पाई को छोड़ देंगे। चेंजिंग होगा किसमें? वो रेडियस में होगा। यानी चेंजिंग अगर हमें देखना होगा तो आर में होगा। आर क्या करेंगे? आर इंटू आर, कमी और वृद्धि जो होगी वो आर में ही होगी। अब हो क्या रहा है रेडियस, देखिए चालीस प्रतिशत इसमें चालीस प्रतिशत वृद्धि हो रही है, यानी बढ़ाया जा रहा है। तो चालीस को अगर हम फ्रैक्शनल वैल्यू इसकी देखें चालीस की, तो चालीस बटा सौ, बीस दूना चालीस, बीस पंचे सौ। ठीक, अगर हम इनिशियल एरिया प्रारंभिक क्षेत्रफल अगर देखें तो होगा कितना? देखिए नीचे वाला बताए थे, ये होता है इनिशियल के लिए, तो पांच गुणे पांच कितना आ गया इसकी एरिया? पच्चीस। ठीक, फाइनल एरिया जब वो चालीस प्रतिशत की वृद्धि हो गई तब कितना आया? अब देखिए वृद्धि हो रही है तो इन दोनों को जोड़ेंगे, कितना होगा? सात हो जाएगा। तो सात गुणे सात कितना आया? ये उनचास आ गया। अब क्षेत्रफल में वृद्धि क्या हुई? डेल्टा ए अगर हम निकालें तो उनचास माइनस पच्चीस कितना आया? चौबीस आ गया। ये चौबीस वृद्धि हो रही है तो हम निकालेंगे यहां पे वृद्धि प्रतिशत। वृद्धि का हम प्रतिशत निकालेंगे अगर वृद्धि प्रतिशत, तो जो वृद्धि हो रही है उसे ऊपर करेंगे, चौबीस को ऊपर कर दिए। किससे निकालना है? पच्चीस से, तो पच्चीस को नीचे करेंगे, पच्चीस जो है पच्चीस को हम नीचे कर देंगे क्योंकि पच्चीस से ही हमको देखना है वृद्धि कितना हुई है। प्रतिशत निकालना है तो सौ से गुणा कराएंगे, पच्चीस चौक का सौ और चौबीस चौक का छियानबे, यानी अगर आंसर देखें तो छियानबे प्रतिशत की वृद्धि हुई। यानी वृत्त के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि हो गई हमारा? छियानबे प्रतिशत की। ऑप्शन नंबर डी सही होगा।
समझ में आया? वही पिछला ही मेथड है। चालीस प्रतिशत की वृद्धि हो रही थी, यहाँ वृद्धि दिखाए, इसे भिन्न में बना लिए। भिन्न में बनाने के बाद जो नीचे वाला वैल्यू होता है वो इनिशियल के लिए उठाते हैं, तो रेडियस जो इनिशियल रेडियस हो गया उसे हम फाइव मान लिए हैं, फाइव से ये ट्वेंटी फाइव आ गया। फाइनल एरिया निकालने के लिए, फाइनल रेडियस फाइंड करने के लिए अगर वृद्धि हो रही है तो इन दोनों को ऐड कर लेंगे, अगर कमी हो रही होती तो घटा देते। तो पाँच और दो सात हो गया, तो सात गुणे सात आ गया हमारा उनचास। अब दोनों में वृद्धि कितना हुई, पच्चीस से उनचास जाने में कितनी वृद्धि हुई, चौबीस की। चौबीस की वृद्धि हुई तो वृद्धि प्रतिशत कैसे निकालेंगे, जो वृद्धि हो रही वृद्धि बटा प्रारंभिक क्षेत्रफल गुणे सौ। आसानी से आगे बिना कुछ किए, ठीक है ना। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। कह रहा है <clears throat> किसी आयत की लंबाई बीस प्रतिशत बढ़ा दिया जा रहा है और चौड़ाई को दस प्रतिशत कम कर दिया जा रहा है, तो क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। क्षेत्रफल होता क्या है, ए इक्वल टू आयत के लिए एल इंटू बी यानी लंबाई गुणे चौड़ाई। कर क्या रहा है, एल जो है वो बीस प्रतिशत इंक्रीज हो रहा है, बीस प्रतिशत जो है वो इंक्रीज हो रहा है, तो बीस प्रतिशत इसे करेंगे पहले, तब इंक्रीज दिखाएंगे। भिन्न में बनाएंगे क्या होगा, बीस पंचे सौ यानी एक बटा पांच। बी क्या होगा, बी देखिए, बी में दस प्रतिशत की कमी हो रही है, दस प्रतिशत यानी कमी हो रही है, तो दस दहाम सौ, तो ये एक बटा ये दस हो जाएगा। तो अगर एरिया निकालेंगे तो इनिशियल एरिया क्या होगी, एल इंटू बी होता है, यानी पांच गुणे दस, कितना आया ये, ये आ गया पचास। फाइनल एरिया निकालेंगे, फाइनल एरिया जब निकालेंगे वृद्धि और कमी के बाद, तो देखिए एल में वृद्धि हो रही है तो ये जोड़ेंगे कितना आएगा, पांच और एक छः हो जाएगा, और इसमें कमी हो रही है ये कितना आएगा, दस में से एक गए कितना आएगा नौ, तो कितना हो गया ये छः नवा के चौवन, चौवन आ गया। तो डेल्टा ए अगर हमें निकालना हो कि क्षेत्रफल में कितना वृद्धि या कमी हुई, तो करेंगे क्या, चौवन माइनस पचास कितना आएगा, चार।
यानी ये चार की वृद्धि हुई। अब वृद्धि को हम प्रतिशत में करेंगे, वृद्धि प्रतिशत निकालेंगे। किससे करेंगे? वृद्धि जो हुआ है उस वृद्धि में से प्रारंभिक क्षेत्रफल को भाग देंगे, यानी चार बटा पचास और गुणे में सौ, पचास दूना सौ और चार दूना कितना हुआ? आठ, यानी आठ प्रतिशत क्या हुआ था? देखिए वृद्धि हो रही थी, आठ प्रतिशत ये वृद्धि हुआ है। क्या हुआ? आठ प्रतिशत वृद्धि। कैसे करेंगे फिर से एक बार समझिए। आयत था, आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। लंबाई में बीस प्रतिशत की वृद्धि हो रही थी तो बीस बटा सौ किए। यहाँ पे एक लाइन और दिखा दें कहिए तो इसे जो किए हैं बीस बटा सौ किए, बीस बटा सौ करके बीस पच्चीस सौ कर दिए हैं, वही है एक बटा पाँच आया है, जो जो आया एक बटा पाँच ये यही है। ऐसे इसके लिए दस बटा सौ किए तो दस बटा सौ करने पर दस एक कम दस, दस दहा में सौ, एक बटा दस आ गया। एरिया पहले इनिशियल निकालेंगे, इनिशियल एरिया निकालने के लिए क्या करेंगे, नीचे वाला जो होता है इनिशियल होता है, यानी फाइव एल ले ले रहे हैं और टेन बी ले ले रहे हैं। नीचे जो है डिनोमिनेटर में जो वैल्यू है वही इनिशियल में लेंगे। तो पाँच गुणे दस कर दिए, पचास हो गया। फाइनल के लिए क्या करेंगे, अगर इंक्रीजमेंट हो रहा है तो अंश हर को जोड़ लेंगे, अगर कमी हो रही है तो उसे घटा देंगे। तो यहाँ वृद्धि हो रही थी पाँच एक छः ले लिए, यहाँ कमी हो रही थी दस में से एक घटा करके नौ ले लिए, तो छः नवा के चौवन हो गया, पचास से चौवन हो गया, माने वृद्धि हुआ है। तो वृद्धि अगर हुआ है तो वृद्धि के लिए क्या करेंगे, वृद्धि पहले निकाल लेंगे, चार की वृद्धि हुई, वृद्धि प्रतिशत निकालने के लिए वृद्धि बटा प्रारंभिक क्षेत्रफल गुणे सौ कर दिए, पचास दूना में सौ हो गया और चार दूना के आठ हो गया, या आठ प्रतिशत आया। क्लियर है? अगर आप चैनल पे नए हैं, ईमानदारी पूर्वक चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये वीडियो हमें हमारा अगर आपको पसंद आया होगा तो तुरंत इसे लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कम से कम दो तीन लोगों के पास शेयर करके लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने के लिए कहें। अगर हमारे पढ़ाते समय किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट है या इस तरह का कोई और क्वेश्चन आप पढ़ना चाहते हैं तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे नए सेशन में नए क्वेश्चंस के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।